जय हिंद दोस्तों, ताइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को फिर से बताएंगे इंग्लिश का वायरल पेपर। और दोस्तों बता दें, अगर जो भी स्टूडेंट class 10th में है और 17 फरवरी को second shift में एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए ये वीडियो है, उन्हीं का ये पेपर है, उन्हीं का ये क्वेश्चन है, second shift का ये क्वेश्चन वायरल पेपर है, देख कर जाइएगा। और जो स्टूडेंट इंग्लिश में डर रहे हैं, अब आप लोगों को डरना नहीं है, इस बार इंग्लिश में 95 करके आना है। और आप सभी जानते हैं कि 1 से 50 तक हमने क्वेश्चन बता दिया है। आज हम आपको क्वेश्चन नंबर 51 से बताएंगे और एक एक क्वेश्चन को एक बार सही ढंग से पढ़ लीजिएगा, ऑप्शन याद कर लीजिएगा, फिर तो आप एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आइएगा। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 51 को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दें कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन चूंकि एक पचास इक्यावन से 100 तक करना है, ठीक है, तो बातें करेंगे आगे, उससे पहले क्वेश्चन को देखते हैं। समय नहीं है, ये अंतिम मौका है, ठीक है, और जो भी शेष समय है आप लोग देखकर ही एग्जाम हॉल में घुसिएगा। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, 100% लड़ेगा ये क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन को पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 51 है कि in the pace of living the writer captain captures the agony of the dash man. तो आप सभी को याद रखना है, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा मॉडर्न, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। चलिए सभी क्वेश्चन को देखकर जाइएगा, ठीक है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। बोला Jim's mother told him that he used up dash by watching television all dash time. तो आप सभी को याद रखना है, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा इलेक्ट्रिसिटी, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि what name did Mahadevi Verma give to the squirrel. तो आप सभी को याद रखना है, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा गिल्लू। क्या हो जाएगा? गिल्लू, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 54 है कि today dash, today dash commands the same respect as any other form of creative expression. तो आप सभी को याद रखना है, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सिनेमा, तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, 17 फरवरी भूलना नहीं है second shift को। The author in the pace for living enjoy. तो आप सभी को याद रखना है, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A long car drives, option number A याद रखिएगा, ठीक है। ये दोस्तों वायरल पेपर है और यही क्वेश्चन यही पेपर आपको देखने को मिलेगा second shift में, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 56 है कि surely is it is very hard to get people to work for. तो आप सभी को याद रखना है, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा एजुकेशन, तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए चलिए आ जाइए अगला क्वेश्चन देखिएगा। बोला according to William Cowper village possess the gift of health and dash that towns and cities and never have. तो आप सभी को याद रखना है, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा परफेक्शन, तो ऑप्शन नंबर बी याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 58 में दिया गया है कि in ode on, in ode on solid, solitude the poet says that a happy man wants to dash.
अनलिमिटेड, ठीक है, अनलिमिटेड। तो आप सभी को याद रखना है, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा अंठावन का वो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा डाई। क्या हो जाएगा, डाई, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर उनसठ हो जाएगा आपके सामने। बोला है dash when burnt is exudes and pungent smell dash dash what is the poet talking about. तो आप सभी को याद रखना है उनसठ का जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, burning of polythene. क्या हो जाएगा, burning of polythene, option number A याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर साठ है आपके सामने। बोला है कि ओ महा माधवा, ओ माधवा, यहाँ पर ऑब्लिक दिया है, I have run to call you dash is from. तो आप सभी को याद रखना है, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा थिनर देन ए क्रिश्चियन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब जो क्वेश्चन है देखिए यहाँ पर डायरेक्शन में दिया है कि इकसठ से सड़सठ तक आपको क्या प्रीपोजिशन चुनना है, ठीक है। प्रीपोजिशन से आप सभी को क्वेश्चन देखने को मिलेगा और इसमें कौन कौन प्रीपोजिशन लगता है आप सभी को इसमें भरना है। तो बोला है I know the house that he lives, तो आप सभी को याद रखना है इसमें जो प्रीपोजिशन लगेगा वो लगेगा इन लगेगा, क्या है, क्या लगेगा, इन लगेगा, तो ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। प्रीपोजिशन आप सभी को देखने को जरूर मिलेगा और एक एक क्वेश्चन को जरूर देख के जाइए। अगला है कि Rita is tried dash this work, तो आप सभी को याद रखना है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑफ। क्या लगेगा, ऑफ लगेगा, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, बोला है which hand do you write, do you write dash, तो आप सभी को याद रखना है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा विथ, यानी कि यहाँ पर जो प्रीपोजिशन लगेगा वो विथ लगेगा, तो ऑप्शन डी याद रखिएगा। अगला है कि I am fed up dash his coming late every day, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा विथ, इसमें भी विथ लगेगा, तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। दोस्तों जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी एग्जाम का वायरल पेपर आप लोग के पास पहुंचता रहे। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि he is sorry dash what he did, तो आप सभी को याद रखना है जो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा प्रीपोजिशन फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, बोला गया है कि I wonder dash his intelligence, तो आप सभी को याद रखना है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बाय, नहीं I wondered by his intelligence, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, क्लियर है। अगला है कि we are proud dash our secularism, ठीक है, ये हमारा लिखा हुआ है सिक्लू सिक्लूरिज्म, ठीक है, सिक्लूरिज्म, तो आप सभी को याद रखना है। यहाँ पर जो इसमें प्रीपोजिशन लगेगा दोस्तों, यहाँ पर लगेगा वो हमारा लगेगा ऑफ लगेगा, तो ऑप्शन बी याद करके जाइएगा, ठीक है। चलिए अगला जो है हमारा ये ट्रांसलेशन है हिंदी टू इंग्लिश में, ठीक है, और आपको इसमें क्या रहता है कि बनाया हुआ रहता है, आपको केवल चुनना है जो आपका इसमें करेक्ट होगा, ठीक है, सुटेबल होगा वही।
बोला क्या रीना को पुस्तक दी गई, तो इसका जो ट्रांसलेशन हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो आप सभी को याद रखना है was the book given to Reena, ठीक है, ऑप्शन बी याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है कि उसे कार्य पूरा करने दो, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा let him complete the work, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक गिलास पानी लाओ, एक गिलास पानी लाओ, तो इसका जो ट्रांसलेशन हो जाएगा वो हो जाएगा bring a glass of water, ठीक है, bring a glass of water, तो आप सभी को याद रखना है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, 17 फरवरी भूलना नहीं है second shift में, ठीक है, viral paper देख के ही जाइएगा एग्जाम हॉल में। उसने क्या कहा, उसने क्या कहा, तो आप सभी को याद रखना है what did he से, what did he से, ऑप्शन नंबर सी याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 72 में दिया गया है कि हमें सच बोलना चाहिए, हमें सच बोलना चाहिए, तो इसका जो ट्रांसलेशन हो जाएगा we should speak the truth, क्या हो जाएगा we should speak the truth, option number A हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मैं तैरना जानती हूँ, मैं तैरना जानती हूँ, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा I know how to swim, ठीक है, स्विम मतलब तैरना होता है, तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला है कि क्या मैं घर जा सकता हूँ, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा मे आई गो होम, क्या हो जाएगा मे आई गो होम, तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखिएगा यहाँ 75 से 80 तक दिया है, यहाँ पर इनडायरेक्ट स्पीच दिया है, ठीक है, इसमें आपको बदलना है इनडायरेक्ट स्पीच में। तो क्वेश्चन नंबर 75 देखिए इसमें दिया गया इनका इनडायरेक्ट स्पीच क्या होगा, बोला है he says to me I shall help you, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा वो हो जाएगा he is saying that he is going to help me, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी याद रखना है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 76 है, बोला है कि Rohit said he will go to Kolkata tomorrow, तो इसका जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर वो हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा option number A, Rohit said that she is going to Kolkata tomorrow, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी को याद रखना है, क्लियर है। चलिए 17 फरवरी भूलना नहीं है second shift में। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 77 दिया गया कि he said to me can you give me your books, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा option number A, he asked me if I can give him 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 his book, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए याद रखना है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, बोला है she said to me thank you, think thank you, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा वो हमारा होगा सी थैंक्ड मी, ठीक है, क्या हो जाएगा she thanked me, option number क्या हो जाएगा ए हो जाएगा, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, बोला है I told him don't tell a lie, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा आप सभी को याद रखना है वो हमारा होगा I asked him not to tell a lie, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 80 में दिया गया है कि I never make mistakes he said, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा सभी को याद रखना है ऑप्शन नंबर बी होगा he said that he does not make mistakes, option number B याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों 17 फरवरी भूलना नहीं है, second shift में जो भी स्टूडेंट एग्जाम देने वाले हैं सभी एक बार सभी क्वेश्चन को देख के जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास चल रहा है। अब देखिए यहाँ पर इक्यासी से सतासी तक दिया है, यहाँ पर जो करेक्ट वर्ड होगा इसमें पहचानना है जो सही होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा गया है कि एम्ब्यूशन, तो एम्ब्यूशन लिखा है तो इस एम्बाउज एम्ब्यूर्ज लिखा है कि एम्ब्यूर्ज, इसमें देखना है कि कौन सा सही है, ठीक है। तो इक्यासी का जो बिल्कुल सही होगा हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, क्लियर है। चलिए अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर बिरासी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर दिया है इंगेज, तो इसमें देखना है कि इंगेज में कौन सही है वर्ड, ठीक है, स्पेलिंग जो है कौन सही है, तो इसमें आपको याद रखना है ऑप्शन नंबर सी वाला जो इंगेज है ये हमारा क्या है, सही है, ठीक है। चलिए अगला है हमारा यहाँ पर फर्टाइल लिखा हुआ है, इसमें देख सभी जगह फर्टाइल ही है, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं तीन मिस्टेक है और एक सही है, और एक जो सही है उसमें आपको पहचानना है। तो फर्टाइल का जो यहाँ तिरासी का बिल्कुल राइट आंसर होगा वो हमारा हो जाएगा option number B, F E R T I L E होता है फर्टाइल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, क्लियर है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखिए चौरासी का दिया है कि रिडेंट, तो इसमें कौन रिडेंट सही होगा आपको पहचानना है। तो ये ऑप्शन डी वाला जो रिडेंट है, R A D I N T redent, तो ऑप्शन नंबर आपको डी याद रखना है, क्लियर है। अगला है ग्रा, ग्रेटफुल, ग्रेटफुल, तो आप सभी को इसमें याद रखना है कि ग्रेटफुल में कौन सही है। यहाँ ग्रेटफुल लिखा है, ग्रेटफुल होगा, ग्रेटफुल होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी वाला जो है, ऑप्शन नंबर डी, डी वाला नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा, ये ग्रेट होगा, G R A T E great होता है, एफ यू एल हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी वाला आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर छियासी में दिया है वैनिश दिया है, ठीक है, यह सॉरी क्वेश्चन नंबर क्या, हाँ यहाँ पर छियासी होगा। इसमें देखना है छियासी में कौन सा वर्ड सही है, जैसे बैनिश लिखा है कि बैनिश लिखा है, बेनिश लिखा है और बेनिश लिखा है, तो इसमें जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए वाला, B A N I S H, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सभी को याद रखना है, क्लियर है। अगला है देखिए सभी में डाउटर लिखा है, ठीक है, डाउटर होना चाहिए, तो डाउटर का वर्ड मीनिंग जो क्या होता है आप सभी को याद होना चाहिए, ये होता है हमारा D A U G S T E R, option number C वाला डाउटर सही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि अठासी से तिरानवे तक दिया है, करेक्ट ऑप्शन दिया है, ठीक है, पैसिव वॉइस दिया है, बोला है कि who gave you, who give you this book, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा सभी को याद रखना है, by whom was this book given to you, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, क्लियर है। आगे बढ़ेंगे, फिर से आपके सामने नवासी में एक्टिव वॉइस है, बोला है हैड विनीता बीन टीज्ड, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बोला है कि डिड समवन टीज विनीता, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, क्लियर है। अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर नब्बे है आपके सामने, और नब्बे में बोला है पैसिव वॉइस, एक्टिव खत्म हो गया, पैसिव वॉइस है Kamal had broken his leg, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, his leg has been broken by Kamal, ठीक है, तो ऑप्शन ये याद रखिएगा दोस्तों। 17 फरवरी जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, आगामी जो भी एग्जाम होगा आने वाला सभी सब्जेक्ट का पेपर आप लोगों को मिलता रहेगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे में एक्टिव वॉइस है कि the book will be read by me, तो आप सभी को बाय मी इज तो दिया गया है, तो यहाँ पर इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा option number C, I shall read the book, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बिरानवे है, पैसिव वॉइस बोला है कि she was taken to the camp by the soldier, तो आप सभी को याद रखना है सोल्डर इज, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number B, the soldier took her to the camp, ठीक है, तो ऑप्शन बी याद रखिएगा। क्लियर है, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर तिरानवे दिया है एक्टिव वॉइस में कि the flowers have been watered, watered by the gardener, ठीक है, तो आप सभी को याद रखना है इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, the gardener has watered the flowers, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। क्लियर है। आइए आइए अगला क्वेश्चन दोस्तों है, इसमें देखिए यहाँ पर दिया गया है कि करेक्ट वर्ब आपको पहचानना है, ठीक है, इसमें कौन वर्ब लगेगा। क्लियर है, तो वर्ब भी रहता है, प्रीपोजिशन रहता है, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, ये सभी रहता है, करेक्ट वर्ड रहता है, सुटेबल वर्ड। तो यहाँ पर देखिए चौरानवे में है कि she is dash to see her mother's in law, तो यहाँ पर जो वर्ब लगेगा आप सभी को याद रखना है वो लगेगा हमारा गोइंग, ठीक है, she is going to see her mother in law, ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि my grandfather dash tea without sugar, तो आप सभी को याद रखना है इसमें जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, टैक्स हो जाएगा, ठीक है, टैक्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर छियानवे आपके सामने कि when evening dash it gets dark, तो यहाँ पर जो वर्ब लगेगा आपको याद रखना है वो लगेगा हमारा कम्स, कम्स लगेगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्लियर है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, संतानवे में बोला है कि Ruby is her English lesson yesterday when her father called her, तो इसका जो वर्ब हो जाएगा वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा हमारा वाज स्टडिंग, ठीक है, was studying, option number D याद रखिएगा। आइए अंठानवे क्वेश्चन ये है हमारा कि she dash studying for two hours, तो इसका जो वर्ब हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा हैज बीन, क्या हो जाएगा has been, she has been studying for two hours, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, I have dash all my saving, savings, तो आप सभी को याद रखना है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा स्पेंट, क्या हो जाएगा स्पेंट, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। अगला है कि he was sure Sure that I dash help him, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा हो जाएगा विल। तो दोस्तों इस तरह से कंप्लीट एक से सौ तक objective question कंप्लीट करा दिए हैं। और आप सभी को फिर बता दें आप सभी को कि जो स्टूडेंट 17 फरवरी को second shift में इंग्लिश का पेपर देने वाले हैं, ये सभी क्वेश्चन देखकर जाइएगा। जो स्टूडेंट कमजोर हैं और जो डर रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं घबराना है, एक घबराना है। एक एक क्वेश्चन को हम सॉल्व कर दिए हैं, बता दिए हैं बिल्कुल राइट आंसर क्या क्या होगा। आप सभी के सामने क्वेश्चन पेपर आ गया है, आंसर भी आ गया है। एग्जाम हॉल में घुसने से पहले सभी स्टूडेंट एक बार सभी क्वेश्चन को जरूर रीड करके पढ़ के जरूर जाइएगा, क्योंकि इस बार आप सभी को 95 लाना है, ठीक है। इंग्लिश में छोड़ना नहीं है, तबाही मचा के आना है। और दोस्तों उम्मीद करेंगे आप लोग समझ गए होंगे, याद करके ही जाइएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और आने वाले सभी एग्जाम का वायरल पेपर आप लोग के पास पहुंचता रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करके जाइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।